कौन किसको टोपी देता घौन किसको धोका देता कौन चोर कौन है साधू कौन है सच्चा कौन है जुटा भोलेगा कोपल भाण आईगा कोपल भाण देखिये कोपल भाण ये है गोपल भाण धोड़ा खटा, धोड़ा मिखा सच्ची बातें कहानी में लिप्टा खुशियों की दौगत लेकर हसी का तफा भोलेगा कोपल भाण आईगा कोपल भाण देखिये गोपल भाण ये है गोपल भाण एसा चरित्रा बड़ा ही पिछीत्रा धुमक धुमक कर करे देखो नियत्ता एसा चरित्रा कानों से सुनो जरा छुप छाप सोचो जरा आखो से देखो जरा खोलेगा कॉपलफाड आईगा कॉपलफाडध टिखिए कॉपलफाडध यह है कॉप़ प्लृफ कोलफाडदच ओ लगेगा कॉपलफाडध यहा कॉपलफाडड़ सच में बहुत खुब सुरत राथ है चारों तरफ चांदनी ही चांदनी फैली है रुको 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 वत्स कहां जा रहा हूँ कहां जाओगे मैं सन्यासी हूँ वत्स मैं करीम पूर जाओंगा तुम्हारे बैल गाड़ी में जगह है क्या मालिक बिठा लूँ हाँ बिठा लो चले आईये सन्यासी जी बच्चों, तुम लोगों का नाम क्या है? बताओ। मैं गोपाल, और ये मेरा दोस्त हरी चरण, हम लोग जात के नाई है। अच्छी बात है बच्चों, अच्छी बात है। सन्यासे जी, आप अपना परिचे दें। अरे मुर्खों, संसार के सारे मुहमाया को त्याग करके सन्यासी बन गया हूँ, अब मेरे परिचे लेकर क्या करोगे तुम लोग, बताओ लग रहा है, बर्दवान का सीता भोग का खुशबू आ रहा है बच्चों, भूल से भी इस मटके को हाथ मत लगाना क्यों सन्यासी? इस मटकी में नाग है, मैं मंत्र की शक्ती से उसे सुला कर रखा हूँ, जो मंत्र की शक्ती नहीं जानता है अगर वो इस मटकी को छूते हैं, तो संग-संग नाग उसे डस लेंगे, और उसकी मिर्तिव संग-संग हो जाएगी अब तुम दोनों सावधान रहना आपने चिंत रहे सन्यासी, आपके इस मटकी को हम दोनों कभी नहीं छूएंगे बहुत नींद आ रही है, बच्चों, कहा उत्रोगे तुम लोग हम लोग चानपूर, मैं करीमपूर से पहले वाले गाओं में मैं थोड़ा विश्राम कर लेता हूँ, करीमपूर आते ही मुझे जरा उठा देना हाँ, हाँ, जरूर, जरूर, नारायन, नारायन शन्याशी, गहरी नीद में सो रहे हैं, चलो, अब जरा मटकी को खोल कर देखते हैं, क्या है नहीं गोपाल, उस मटकी को भूलते मत छुना, क्यों, सुना नहीं, उसमें नाग है जाने दो, बेकार की बात है, ये देख, क्या है इसमें अरे, इसमें तो सीटा भोग है, आहा, क्या खुशबू है, ओहो, बहुत अच्छा अरे, बाईया, मुझे भी थोड़ा सा देदो, मुझे भी भूख लेगी है, आहा आहा, बहुत बढ़िया, तो आधिस्त है, वह, पेट भर गया खाके, इधर जो करेम पूर आ गया है, ये भी देखो, सन्यासी को उठाना होगा, लेकिन मटकी खाली है, सुनो ताव सन्यासी जी, सन्यासी जी, करेम पूर्त पार होगा, वह, बैल गारी रोको, बैल गारी रोको, रोको, रोको सन्यासी जी ये लिजिए आप अपना नाग वाला मटकी अरे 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 ये कहा हुआ क्या गया मेरा एक मटकी सीता बोग आपके नाग के पेट में आज एगाज़।